Hello Friends, मैं आपका Rahul भैया और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल Target board exam में। तो दोस्तों, अब आप लोगों का जो पेपर है धीरे धीरे नज़दीक आ रहा है, समय अब निकल रहा है, बहुत ज़्यादा समय नहीं बचा हुआ है, लगभग तीन से चार महीने का समय शेष है। तो जितने विद्यार्थी अच्छे से पढ़ रहे हैं बहुत अच्छा है, लेकिन जो अभी पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, सोच रहे हैं कि लास्ट समय में पढ़ेंगे, तो वो अपनी पढ़ाई को अब शुरू कर दें, क्योंकि समय बहुत कम बचा हुआ है और समय कब निकल जाता है पता नहीं चलता है। सितंबर आ चुका है, धीरे धीरे दिसंबर आ जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। इसलिए अगर आप पढ़ाई अभी तक नहीं कर रहे हैं तो करना शुरू कर दीजिए। आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं 2023 का विज्ञान का पेपर, ठीक है। यह पेपर हम लोग क्यों देखने वाले हैं, क्योंकि 2024 का जो आपका पेपर होने वाला है उसका पैटर्न कैसा रहेगा वह 2023 का पेपर ही हमें बताएगा, ठीक है। क्योंकि 2023 का जो पेपर हुआ था वो पैटर्न चेंज हो गया था। 2023 के पेपर में, ठीक है, सन 2023 में यानी पिछली बार जो पेपर हुआ था उसमें आप लोगों से 20 नंबर के बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जा रहे हैं हर सब्जेक्ट में। अगली बार जैसा पैटर्न था कि कौन सा क्वेश्चन कितने नंबर का पूछा जाएगा, ठीक है, तो वही पैटर्न इस साल भी रहने वाला है। अगर आप सब कुछ पढ़ भी लेते हैं, अगर आपको पैटर्न नहीं पता है, अगर आप प्रीवियस ईयर का पेपर नहीं देखेंगे तो आपके नंबर कम आ सकते हैं सब कुछ पढ़ने के बावजूद भी। इसलिए प्रीवियस ईयर का तीन से चार पेपर सॉल्व कीजिएगा और ये पेपर तो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये आपका पैटर्न बताएगा कि आपका जो पेपर होने वाला है वो कैसा रहेगा, ठीक है। तो आज ही देख लीजिए कि आपका पेपर कैसा रहने वाला है। तो यह 2023 का साइंस का पेपर है, मैंने हिंदी का ऑलरेडी बना दिया है, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके वहां से देख सकते हैं। सत्तर नंबर का आपका पेपर रहेगा, तीन घंटे पंद्रह मिनट दिए जाएंगे, जो कि पंद्रह मिनट आपको क्या होता है, परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित होता है। वही चीज़ इंग्लिश में भी लिखा हुआ है। तो आपको ध्यान देना है कि पंद्रह मिनट में आपको कम से कम पाँच या दस मिनट तो आपको निर्देश पढ़ना ही है। अगर निर्देश नहीं पढ़ेंगे तो आप कुछ गलतियां कर देंगे। तो निर्देश पढ़ लेते हैं। पहला है प्रश्न पत्र दो खंडों, खंड अ तथा खंड ब में विभाजित है, ठीक है। दूसरा है खंड अ तथा खंड ब तीन उपभागों उपभागों फर्स्ट सेकंड थर्ड में विभाजित है। प्रश्न पत्र के खंड अ में बहुविकल्पीय प्रश्न हैं, जिनमें सही विकल्प का चुनाव कर ओ एम आर उत्तर पत्रक पर नीले अथवा काले बाल पॉइंट पेन से सही विकल्प वाले गोले को पूर्ण रूप से भरें। ओ एम आर उत्तर पत्रक पर उत्तर देने के पश्चात उसे नहीं काटें तथा इरेजर अथवा वाइटनर का प्रयोग न करें। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात कही गई है, इसको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला है कि खंड अ में बहुविकल्पीय प्रश्न हेतु प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित है। खंड ब में वर्णनात्मक प्रश्न है। प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उसके निर्धारित अंक दिए गए हैं। खंड ब के प्रत्येक उपभाग के सभी प्रश्न एक साथ करना आवश्यक है, तो आप एक साथ ही कीजिएगा। अगर आप खंड ब स्टार्ट कर देते हैं तो सारे प्रश्न को पहले कर लीजिएगा। प्रत्येक उपभाग नए पृष्ठ से प्रारंभ किया जाए। और आपको देखिए पन्ने की बचत नहीं करनी है, वहाँ पे आपको जितना पन्ना चाहिए, जितना पेज चाहिए आपको दिया जाएगा। तो ऐसा नहीं कि एक पेज का आधा भर गया तो अब नीचे दूसरा प्रश्न स्टार्ट कर दें, ऐसा नहीं करना है। आप अगले पेज से स्टार्ट कीजिए। जैसा कि दिया खंड ब के प्रत्येक उपभाग के सभी प्रश्न एक साथ करना आवश्यक है तथा प्रत्येक उपभाग नए पृष्ठ से प्रारंभ किया जाए। ठीक है, सभी प्रश्न अनिवार्य है करना, सारे के सारे करना, ऐसा नहीं है कि कुछ छोड़ना है, आपको सारे करने हैं। वही चीज़ यहाँ पर इंग्लिश में दिया गया तो आप पढ़ सकते हैं। अब स्टार्ट होता है खंड अ अर्थात पार्ट ए, जो कि बहुविकल्पीय प्रश्न है और 20 नंबर के बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे। ठीक है, तो देख सकते हैं प्र-, प्रकाश के परावर्तन के लिए सदैव नियम सदैव सत्य होते हैं। और हाँ, अगर आपको इसका सॉल्यूशन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, अगले वीडियो में मैं इसका सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, दूसरा प्रश्न है किसी वस्तु का आवर्धित काल्पनिक प्रतिबिंब बन सकता है। वही प्रश्न हिंदी में भी है और इंग्लिश में, दोनों लैंग्वेज में दिए गए हैं। ठीक है, तीसरा प्रश्न है कि अत्यधिक उच्च प्रतिरोध वाला पदार्थ कहलाता है। बहुत ही छोटे-छोटे प्रश्न हैं, अगर आप चैप्टर को अच्छे से पढ़े हैं तो इनका उत्तर दे सकते हैं। विद्युत शक्ति की इकाई है। और हाँ, अभी आप इसको देखिए और बताइए 20 में से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। विद्युत शक्ति की इकाई है, किसी विद्युत केतली में प्रवाहित धारा 3 गुनी कर देने पर केतली में उत्पन्न ऊष्मा की मात्रा हो जाएगी। एक व्यक्ति दूर स्थित वस्तुओं को स्पष्ट रूप से देखने में असमर्थ है, उसके नेत्र में कैसा दोष होगा? बहुत ही इजी प्रश्न है। ऐसे ही देख सकते हैं यहाँ पे क्वेश्चंस दिए गए हैं। तो कितने क्वेश्चन पार्ट 1 में थे, तो 7 क्वेश्चन। अब उपभाग 2 में आते हैं जो कि 8वां से स्टार्ट है कि कार्बन को वायु में जलाने पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस का बनना उदाहरण है। अब देखिए यहाँ पे उपभाग दूसरा स्टार्ट है तो आप दूसरे पेज से करना प्रारंभ कीजिएगा। यहाँ पर भी कुछ प्रश्न दिए गए हैं जो कि 12 प्रश्न हैं, देख सकते हैं यहाँ पे। फिर आगे कार्बन परमाणु की संयोजकता है। फिर अब आ-, आता है उपभाग 3। जैसा कि ऊपर दिया था कि 1 2 3 उपभाग होंगे, तो 20 जो बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे 3 उपभाग में बटे होंगे, 3 सेक्शन में बटे होंगे। ठीक है, वही एक फिजिक्स होगा, एक केमिस्ट्री होगा, एक बायोलॉजी होगा। तो यहाँ पे बायोलॉजी है। वह जैव प्रक्रम जिसके द्वारा हानिकारक पदार्थों का निष्कासन शरीर से होता है, क्या कहा जाता है? प्रकाश संश्लेषण के दौरान निम्न में से कौन सी एक क्रिया नहीं होती है? तो ये सब क्या है, जीव विज्ञान के प्रश्न हैं। तो यहाँ से जीव विज्ञान के प्रश्न पूछे जाएंगे। तो कुल मिलाकर के 20 प्रश्न जो होंगे बहुविकल्पीय होंगे। अब आता है खंड ब अर्थात पार्ट बी, जो कि वर्णनात्मक प्रश्न होंगे, डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस होंगे, जिनमें आपको कुछ लिखना होगा। ठीक है, प्रश्न का उत्तर देना होगा, टिक नहीं लगाना होगा। इसमें भी 3 उपभाग होंगे। उपभाग ए है, सब सेक्शन ए, यानी पहला कि अवतल दर्पण के किन्हीं दो उपयोग को लिखिए।
ठीक है, अवतल दर्पण से प्रतिबिंब बनाने के लिए किरण आरेख खींचिए जबकि वस्तु ए अनंत एवं वक्रता केंद्र के बीच हो। मतलब पहला कंडीशन दिया है कि वस्तु जो है अनंत एवं वक्रता केंद्र के बीच हो, और दूसरा दिया है कि फोकस एवं दर्पण के ध्रुवों के बीच हो। दो दो नंबर का है, यानी चार नंबर आपके दिए जाएंगे अगर सारे इसमें जो जितना भी प्रश्न पूछा गया सब कुछ सही कर देते हैं। ठीक है, दूसरा प्रश्न देख सकते हैं कि अपवर्तन के क्या नियम हैं। ठीक है, तीन सेंटीमीटर की वस्तु उत्तल लेंस के मुख्य अक्ष के लंबवत रखी है, लेंस की फोकस दूरी तीस सेंटीमीटर और लेंस से वस्तु की दूरी दस सेंटीमीटर है। प्रतिबिंब की स्थिति, आकार एवं प्रकृति ज्ञात कीजिए। क्या हम इस प्रतिबिंब को पर्दे पर देख सकते हैं? यह भी दो प्लस दो यानी चार नंबर का प्रश्न है। ऐसे ही आगे देख सकते हैं, तीसरा प्रश्न भी एक प्लस एक प्लस दो यानी कि चार नंबर का प्रश्न है। ठीक है, ऐसे ही आगे चलेंगे तो चौथा प्रश्न है कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के किन्हीं दो गुणों का उल्लेख कीजिए। किसी सीधे धारावाही तार के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के लिए मैक्सवेल के कार्क स्क्रू नियम को परिभाषित कीजिए। किसी ऊर्ध्वाधर धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं को दर्शाइए। किसी प्रदत्त क्षेत्र में एक समान चुंबकीय क्षेत्र को प्रदर्शित कीजिए। दो प्लस दो प्लस वन प्लस वन यानी कि छः नंबर का प्रश्न है। और देखिए ऐसा नहीं है कि चौथा जो प्रश्न है इनमें सारे प्रश्न करेंगे तभी आपको नंबर दिया जाएगा। अगर आपको केवल इसमें कहा आता है कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के किन्हीं दो गुणों का उल्लेख कीजिए तो आपको वही लिख देना है। ठीक है, दो नंबर तो मिल ही जाएगा क्योंकि लिखा है दो प्लस दो प्लस वन प्लस वन, यानी जो क्वेश्चन है इसमें अलग अलग पार्ट में विभाजित है। एक प्रश्न करते हैं दो नंबर वाला तो दो नंबर मिलेगा, फिर उसके बाद वाला करते हैं तब भी दो नंबर मिलेगा, अगर उसके बाद वाला करते हैं एक नंबर मिलेगा। मतलब कोई भी अगर एक पार्ट करते हैं तो उसका नंबर आपको दिया जाएगा। ठीक है, अथवा हम इसको कर सकते हैं, और ऐसा नहीं कि एक का पहले में का दो, दो नंबर का क्वेश्चन कर लें और अथवा में का भी दो तीन नंबर का कर लें, तो ऐसे नहीं करना है, आपका सारा काट दिया जाएगा। किसी एक ही प्रश्न को आपको करना है, चाहे दो नंबर का आता है दो नंबर का कीजिए, चाहे पूरा आता है तो पूरा कीजिए, लेकिन केवल एक ही करना है। वही इंग्लिश में दिया गया है। अब आता है उपभाग दो, जैसा कि ऊपर बताया गया था। पांचवे का ए है निम्नलिखित समीकरण को संतुलित करना है। ठीक है, दो प्रश्न है इसमें, ए में भी दो ठो दिया है और बी में भी दो प्रश्न दिया है, दो दो चार नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा। फिर छठवां प्रश्न है कि निम्नलिखित यौगिकों का आईयूपीएसी नाम लिखना है आपको। निम्नलिखित तत्वों की परमाणु संख्या तथा संयोजकता लिखनी है, जैसे नाइट्रोजन हो गया, मैग्नीशियम हो गया। चार नंबर का प्रश्न है। फिर सातवां प्रश्न है कि निम्नलिखित पर टिप्पणी करना है, यानी इसके बारे में लिखना है, संतृप्त एवं असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के बारे में, संक्षारण के बारे बारे में और अवक्षेपण अभिक्रिया के बारे में। छः नंबर का प्रश्न है। अथवा हम इसको कर सकते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस का गुण लिखना है तथा दो उपयोग लिखना है, और क्षार और अम्ल से आप क्या समझते हैं, दैनिक जीवन में पीएच के दो उपयोग लिखने हैं आपको। एक एक प्रश्न तीन नंबर का है तो छः नंबर यहाँ से भी आपको मिल जाएगा। किसी एक प्रश्न को आपको करना है, या तो ऊपर वाला कीजिए या तो नीचे वाला।
ठीक है, अब आता है उपभाग तीन यानी सब सेक्शन थ्री। प्रश्न है कि पोषण किसे कहते हैं, स्वपोषी पोषण व परपोषी पोषण का उपयुक्त उदाहरण सहित वर्णन कीजिए। पोषण किसे कहते हैं, केवल अगर यही करते हैं तो आपको एक नंबर दिया जाएगा। और आगे वाला प्रश्न भी करते हैं कि स्वपोषी पोषण व परपोषी पोषण का उपयुक्त उदाहरण सहित सचित्र वर्णन कर देते हैं तो तीन नंबर इसका भी दिया जाएगा, चार नंबर आपको मिल जाएंगे। नौवां प्रश्न है कि पुष्प की अनुदैर्ध्य काट का स्वच्छ एवं नामांकित चित्र बनाते हुए विभिन्न पुष्पांगों का वर्णन कीजिए, यानी चित्र बनाते हुए करना है तभी आपको पूरे अंक दिए जाएंगे। चार नंबर ये भी प्रश्न है। फिर दसवां प्रश्न है कि मानव में लिंग निर्धारण प्रक्रिया का विस्तार से वर्णन कीजिए। ग्यारहवां प्रश्न है कि प्राकृतिक संसाधनों के संपोषित प्रबंधन से आप क्या समझते हैं, इनके संरक्षण व प्रबंधन के विभिन्न उपायों का वर्णन कीजिए। अगर ये नहीं आता है तो अथवा में मानव के नर जनन तंत्र का सचित्र वर्णन आपको करना है, छः नंबर का प्रश्न है। ठीक है, तो यही हमारा लास्ट प्रश्न था जो कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न था, छः नंबर का। छः ही नंबर का अधिकतम प्रश्न पूछा जा पूछा गया है, इससे ज़्यादा क्या नहीं पूछा गया। ठीक है, तो ये था आपका पेपर 2023 साइंस का। यही पैटर्न 2024 में भी रहने वाला है। जैसे उपभाग फर्स्ट सेकंड थर्ड दिया है, बहुविकल्पीय प्रश्न दिया है, जैसे जैसे प्रश्न के अंक उनके निर्धारित किए गए हैं वैसे ही प्रश्न 2024 के साइंस के पेपर में पूछा जाएगा। तो अगर आपकी तैयारी अच्छी चल रही है, अगर इसमें से आप आधा से ज़्यादा प्रश्नों को हल कर पा रहे हैं, जितना पढ़े हैं उतना भी हल कर पा रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है, आपकी पढ़ाई बहुत अच्छे तरीके से चल रही है। और जो अभी तक पढ़ना शुरू नहीं किए हैं या उनकी जो पढ़ाई धीरे-धीरे चल रही है तो थोड़ा स्पीड को बढ़ाइए, क्योंकि समय बहुत ही कम बचा हुआ है। तीन से चार महीने का केवल आपके पास समय है। दिसंबर के बाद आपकी पढ़ाई नहीं हो पाएगी, क्योंकि प्री बोर्ड का एग्जाम आने लगता है, प्रैक्टिकल आने लगते हैं, जिससे आप उतना ज़्यादा पढ़ाई नहीं कर पाएंगे। उस समय केवल रिवीजन ही करना चाहिए आप लोगों को, तो वो समय रिवीजन को दीजिए। ठीक है, मेरी बात को मानिए और पढ़ना शुरू कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।